अजीजास प्रेट्स फिलम ओ बिस्मिल्ला लुक्नान रहीम अस्सलाम अलईकुम हमारा पिछला टॉपिक रहा इस्कॉयर लेना किसी भी नंबर का स्कॉयर हम कैसे लेते थे यानि कुछ यह था किसी नंबर का यानि कोई एक नंबर अगर इसमें होता ब्रैकेट में उसका हम ले रहे थे इस्कॉयर ठीके अब आज का टॉपिक क्या है उसके लिए पहले तो यह बताएं कौन सी साइन है यह रूट यह हो गया रूट और वो हो गया इस्कॉयर क्या कहलाएगा हम दोनुको मिलाते है तो इसकॉयर रूट आज का मारणा टॉपिक है इसकॉयर रूट चलते हैं और देख मैं इसकॉयर रूट होता क्या है सकॉयर रूट जिसे अड़ों के रहे होते हैं उससे कह रहे होते स्क्वाइर रूट जैसे फॉर स्क्वाइर अगर करते हैं तो क्या बनाता है फॉर फॉर्जा सिक्स्टीन बनाता है लेकिन खुद फॉर क्या कहलाएगा लेकिन फॉर तो सिक्स्टीन तो फॉर का स्क्वाइर कहलाएगा लेकिन खुद फूर बोचो नमबर में क्या कहलाएगा स्क्वाइर रूट तो आज हम कंप्यूट करना सीखेंगे कि अगर हमें नमबर स्क्वाइरिंग आंसर दिया गया हो स्क्वाइरिंग में उसको दुबारा उस नमबर तक कैसे लाना है कि कौन से नमबर का ये स्क्वाइर था उसके लिए होते हैं हमारे पास दो तरीके जजरुल मरब्म वालुम करने की एक होता है प्राइम फेक्टराजेशन मैथट और एक होता है लोग डिवीजन मैथट प्राइम फेक्टराजेशन मैथट को उर्दू में कह रहे होते हैं अजजाए जर्बी का तरीका और लोग डिवीजन मैथट के लिए कह रहे होते हैं तक्सीम का तरीका हमने आए सीखने हैं ये दोनों तरीके कि किसी भी नमबर का स्क्वाइर रूट हम इन दोनों तरीकों से कैसे कंप्यूट कर सकते हैं ये हमारा एक नमबर है जिसे मैंने बोड पे लिखा है 11025 इस नमबर का हम क्या मालम करने जा रहे हैं स्क्वाइर रूट कौन से तरीके से हमारा फास्ट मैथट क्या था प्राइम फेक्टरिजेशन मैथट उसके लिए LCM वाला तरीका और LCM वाले तरीके यानि फेक्टरिजेशन में पहले पढ़ा चुकी हूँ जिसकी डिस्क्रिशन में आपको लिंक मिल जाएगी और वहाँ से बहुत हेल्प मिलेगी कि ये कौन सा तरीका होता है और इसको हम कैसे स्वाल्फ कर रहे होते हैं इसके लिए हम यह देखेंगे कि last digit हमारा 5 आ रहा है हम इसको 5 से चेक करते हैं 5 से डिवाइड करके चर्क करते हैं सबसे पहले 2 digit ले ले लेते हैं इसको बना देते हैं 11 5 के टेबल में 11 नहीं है तो क्या करेंगे 5 टूजा 10 लगाएंगे ये जो एक ही इसके पास आ जाएगा कितने बन गए 10 5 टूजा 10 अगें कर लेंगे अब चुँके यहां पर यहां से नहीं गया जिसे यहां आया था इसलिए यहां हमें लगाना पड़ेगा एक 0 ये नमबर है 25 5 के टेबल में 25 कैसे आता है 5 5 जा 25 आता है अब दुबारा हमारे पास नमबर ऐसा आ गया जिसका 1 जो है वो 5 है क्या करेंगे 5 से ही इसको डिवाइट करके चट करते है 2 डीज़ट उठाते है 24 22 2 डीज़ट उठाते है 22 22 को तलाश करते है 5 के टेबल में नहीं है क्या आएगा 20 उसे कम 20 है कैसे आता है 5 4 जा 20 20 नहीं था अब 20 में से 2 रहे गए कहां चले गए 0 के पास दुबारा बन गया 20 5 4 जा फिर लगा देंगे 20 और यहां आएंगे 5 1 जा 5 नमबर मिला 4 4 1 अब ये 5 से कैंसल नहीं हो सकता एक और प्राइम नमबर 3 से इसको चेक करते है 3 के टेबल में ये कैसे कैंसल हो सकता है हम 4 लगाएंगे कैसे 3 1s अ कितना रहे जाएंगा 1 दे दिया 14 बना दिये 14 नहीं आते 3 के टेबल में क्या करेंगे उसे छोटा कौन सा आ रहा है 12 कैसे आता है 3 4s अ 12 आता है लेकिन ये 14 थे कितने रहे गए इसमेंसे 2 रहे गए कहां चले गए 1 के पास कितने बन गएंगे वह हूँ 21 3 7s अ 21 एक्स्ट्रा माउख जो हमने लगाए हैं इसे अटा देते अब हम इसको चेक करें दुबारा 3 से क्योंकि ये प्राइम नंबर है और इसको हम दुबारा 3 से चक करके देखते हैं इसी तरीके से कि 3 4s are 12 2 इसमें से रह गए चले गए 7 के पास बना धिया उसे 27 3 9s are 27 49 3 से नहीं हो सकता किसे होगा डारिक ये 7 से होगा कैसे 7 7s are 49 और 7 खुद अपने टेबल से होगा 7 1s are 7 हमें इसके जो फेक्टर्स मिले वो क्या मिले लिखने के तरीका स्कॉयर रूट का पहले बता दू 1 1 0 2 5 ये लगेगा रूट आंसर हमने लेना है जो इसके जितने फेक्टर हमारे पास आए कौन कौन से फेक्टर आए 5 इंटू 5 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 7 इंटू 7 हमने इस सारे इसमें लिखने है root के अंदर लिखने है इसके बाद क्या करना है इसके बाद करना है कि हमने इन नम्बर के इंटू 7 Sam Sam Numbers गमने बना दिए Pears और इनमेंसे एक नमबर हम उठा लेंगे 5 पेर बनाके हमने 5 निकाल लिया फिर हमने इसमें से 3 ये ले लिया और इसमें से हमने ले लिया 7 और root की sign हट जाएगी हमारे question का number जो में given था वो ये था इसका answer क्या आएगा अगर हम इन तीनों को multiply करें 5 प्रेज़ा 15 और 15 को 7 से multiply करेंगे answer आएगा 105 इस तरह में ये पता चला कि 105 का ये number square में है जिसे हमने compute किया कि इसका खुद का number कौन सा होगा square root कौन सा होगा वो होगा 105 अब हम अपने दूसरे तरीके से जो के क्या है square root का दूसरा method और वो है long division method उसके सरी से मालम करते है square root और number इसके लिए 8281 इसका क्या तरीके कार होता है इसका तरीके कार कुछ यूँ होता है L से हमें हम number उपर लिखते हैं इसमें हम number नीचे लिखेंगे यह हो गया उसके बाद क्या करना होता है इसके हम इन numbers के हम प्यार बना लेते हैं लेकिन शुरू कहां से करेंगे right hand side से एक यह हो गया और एक यह प्यार हो गया अब हमें असानी यह हो जाएगी हम इतने पूरे number के लिए नहीं सोचना अगर कोई डिजर्ट सोचना है ना तो किस के लिए सोचना है 82 के लिए 82 के लिए जो number सोचेंगे वो यहां भी रखेंगे और ऐसा number सोचेंगे जिसको उसी number से हम जरब भी देंगे जरब देने वाला multiply करने वाला number उपर चला जाएगा 82 कौन से number को अगर हम उसी number से multiply करते हैं तो 82 बना दे या इसके nearest 81 बना दे हमारे पास number मुझूद है 9 9, 9 को multiply करते हैं यह 9 का square निकालते हैं तो क्या आता है 81 number हमने सोचा 9 को 9 से multiply करें result आएगा 81 no name 81 यह हो जाएगा यहां से minus यह वाला 9 दुबारा सोचे हुए 9 में हो जाएगा 8 यहां दुबारा संजगा दूँ जो number आप सोचेंगे उसी number को उस number से जरब देंगे जरब देखके जो हमें चाहिए होगा number उसके नीचे रखेंगे और यह वाला number दुबारा जाके उस number में हो जाएगा 8 यहां जमा कर लें कितने हो जाएगे 18 यह हो जाएगे यहां से minus 2 में से 1 को last कर दें 1 रहे गया 8 में से 8 0 अब next हमारा क्या है second pair हमारा है 81 यह पूरा का पूरा यहां उठा ले कौन से number बन गया 181 अब इस 18 से हमें 181 बनाना है लेकिन तरीकेकार वही है इसके साथ कोई number में सोचना पड़ेगा और जो number रखेंगे उसी से जरब देना होगा उसी को इसमें 8 भी करना होगा शुरू करते हैं 18 के साथ अगर मैं 1 लगा दूँ 1 से multiply करूँ यही नंबर आ जाएगा यही नंबर आ जाएगा जो हमें चाहिए आ गया इसका मतलब है 18 के साथ में 1 प्लस 1 साथ में लगा सकती हो इस तरह यह नंबर बन गया 18, 181 181 को multiply करें 1 के साथ answer मिला 181 यह वाला 1 हो जाएगा 8 यह वाला हो जाएगा minus यहाँ यह 8 करने से हमारे पास आ गए 182 यहाँ हमें पता है कुछ भी नहीं बचा इस तरह हम कहें सकते हैं कि 8281 का answer है हमारे पास 91 यह 91 नंबर है जिसका square अगर करेंगे तो 8281 होगा और 8281 का square root नंबर कौन सा है 91 आज का हमारा की topic यहीं पे अखताताम पजीर होता है जो के था square root उमीद है कि यह topic आपको समझ आ गया होगा और comments में इसके लिए जरूर बिताईएगा इसी के साथ मुझे दीजे इजाज़त अल्लाँ आफिस